आज हम लोग बात करेंगे क्लास एट का मैट्स में कौन सा बुक हम लोग पढ़े कौन सा बुक स्टार्टिंग से ले करके चले और कौन सा बुक हम लोग एक्जामिनेसेंस के टाइम में पढ़ेंगे और कैसे अपने तैयारी को बूस्ट करेंगे वो हम लोग आज थोड़ा बात करेंगे क्योंकि सारे बच्चों का ये प्रोब्लेम है स्टार्टिंग में वो लोग सोच रहे हैं कि कौन सा बुक पढ़ना अच्छा होगा सबसे पहला नाम ओस्वाल का आता है बहुत सारे बच्चों में अभी ये क्वेरी मन में उनका आ रहा है कि ओस्वाल बुक से हम लोग स्टडी करें ओस्वाल बुक बहुत ही अच्छा है बहुत अच्छा ब्रैंड उभर करके आया है बहुत हेल्फुल बुक है ये बहुत अच्छे से मतलब यह अपने जो content है वो बहुत अच्छे से exam oriented बनाता है exams में helpful कितना ज़्यादा हो पा है वही सोच करके यह book बनाया गया है Oswal का मैंने review किया है science book का भी class 8 का तो class 8 का science book हुआ social science हुआ यह सब के लिए तो the best है Oswal तो मैं कहूंगा कि Oswal book अगर आपको पढ़ना है तो आप इसे examinations के पहले पढ़े starting में उतना pressure नहीं लेना है आपको क्योंकि starting में आपका जो base है वो वो आपका होना चाहिए NCRT वो आपका NCRT ही होना चाहिए starting में science और social science के लिए लेकिन जब maths का बात आता है और science और social science के लिए आप शायद starting से लेकर भी इसको चल सकते है Oswal को साथ-साथ पढ़ भी सकते NCRT को एक chapter किये then Oswal का भी एक chapter आप कर लिए मतलब Oswal करने से क्या हुआ कि आपको बहुत सारा questions पूरा bank आपको मिल जाएगा question का मतलब आपको ऐसा हो जाएगा confidence बढ़ जाएगा और मतलब कोई भी question छूटेगा नहीं आपका सारा questions complete होते जाएगा अगर आप Oswal को साथ-साथ ले करके चले तो ये benefit होगा science और social science में लेकिन जब maths का हम लोग बात करते हैं Oswal का maths book अगर लेने का बात करते हैं तो मैं कहूंगा सबसे पहले आप RS अगरवाल बनाईए या फिर आप RD सर्मा को बनाईए पूरा RS अगरवाल आप बनाते पहले RS अगरवाल चलता था बहुत जादा बहुत जादा लोग prefer करते थे लेकिन उसके बाद RD सर्मा भी बहुत जादा चलने लगा है क्यों इसका कारण यही है कि RD सर्मा में इतना जादा examples होते हैं इतना जादा types होता है questions का कि वो सब कुछ cover कर देता है और practice के लिए RD सर्मा the best book है practice के लिए और initiative के लिए start करने के लिए भी RD सर्मा best है और practice के लिए इसमें sufficient materials होते हैं तो mathematics के लिए मैं कहूंगा कि आप RD सर्मा पहले बनाई है अगर RD सर्मा अगर नहीं ले पा रहे हैं अगर किसी case में तो आप RS अगरवाल जरूर बनाई है starting से आप OSWAL बनाने का नहीं सोच सकते हैं इसमें maths के case में क्योंकि maths में आपको base बनाना है पकड़ बनाना है आगे चल करके आपको अगर science का student बनना है 11th 12th में science लेना है तो आपको अभी से RS अगरवाल या फिर मैं कहूंगा RD सर्मा को आपको ले कर ही चलना होगा उससे डरने की कोई जरूरत नहीं है थोड़ा भारी बरकम दिखता है बहुत ज़्यादा content है उसमें लेकिन वो आपके future के लिए आपके लिए बहुत ही beneficial होगा उसके बाद जब आप उसके बाद जब आप ओस्वाल का book mathematics का book लेंगे question bank तब आपको बनाने में मज़ा आएगा ओस्वाल का book क्यूंकि आप पूरा course किये हुए होंगे और यहाँ पर आप जब set लगाएंगे question का set लगाएंगे paper बनाएंगे यह तो question bank है बहुत सारे questions मिलेंगे different types के तो तब आपको मज़ा आएगा और आपका confidence जो है वो boom पे होगा वो confidence आपका boost करेगा और exams में जाकर करके आप ultimately बहुत अच्छे numbers लेकर करके आएंगे तो फिलाल हम लोग इस book का ओस्वाल का ही मैं बताने के लिए मैं यह वीडियो बना रहा हूँ questions भी बहुत लोग ने पूछा है बच्चे ने पूछ रहे हैं अभी सभी लोग कि ओस्वाल क्या करना चाहिए ओस्वाल आप जरूर लीजिए अगर आपको लेना है तो ओस्वाल आप जरूर लीजिए आपका examinations को जो है यह बहुत ही अच्छा रूप देगा है last में क्वीएस का fic Jurassic period माइड मैप्स माइड मैप्स के जरीए ही आपको समझाया जाता पूरा चैप्टर का समरी को वो बहुत helpful होता अगर आप अच्छे से समझाएंगे उसको तो इन परियोडिक कैस्ट दिया हुआ यहाँ पर कुछ जो आपको help करेगा उसके बद सारे chapters as it is यहां पर दिया हुआ है जैसे आपको NCRT में है और RD सर्माम आपको मिलेगा सारे chapters मिलेंगे इसमें तरह तरह के आपको questions मिलेंगे short question very short question फिर आपको long question ठीक है जैसा आपका एक्जाम में आता है जैसा आपका पूछा जाता है यहां पर दिया हुआ है जैसा आपका एक्जाम में पूछा जाता है वो सवाल में उसी तरह से आपको उसी टाइप से marks wise यहां पर कितने marks one marks a question two marks a question सारे section wise यहाँ पर आपको chapters में मिलेंगे तो उससे क्या होता कि आपका तयारी बहुत अच्छा हो जाएगा और आपका तयारी एक systematic way में चलेगा जैसे यह rational number का chapter है तो इसमें आपका mind map दिया हुआ है सारे chapters कैसे ही mind map आपको मिलेगा mind map मिलने से आपको बहुत help होगा chapters यहाँ पर अच्छे से दिया हुआ है थोड़ा short में यहाँ पर समझाया भी गया है यहाँ पर सारे points दिये वह important points ठीक है chapters बहुत अच्छे से solved करके दिया हुआ यह देगे सारे questions का solutions भी है आपको कोई problem नहीं होगा इस book में ठीक है लेकिन आपको यह book starting में नहीं बनाना है यह book आपको पहले आप complete कीजिए chapters को RD Sarma से या RS Agarwal से थोरो उसके बाद ही आप Oswal का book को purchase कीजिए ठीक है तो आपको इलिए बहुत ज़्यादा ही beneficial हो सकता है और अगर आप starting से ही अगर Oswal try करने लग गये तो आपको confidence किर सकता है और आप बहुत कुछ मिस कर जाएंगे जो RD Sarma में आपको मिल सकता है तो class 8 जो है वो base class है आपको base बनाना बहुत जरूरी है mathematics का अगर base बनाना है तो आप RD Sarma को ही लिजिए आँख बन करके और thorough इसका practice किजिए सारे examples को बनाईए कुछ छोड़िये मत ठीक है और उसके बाद आप Oswal बनाएंगे ठीक है Oswal का book जो है उसके बाद बनाएंगे पहले RD Sarma बनाना है then Oswal बनाना है in case of maths in case of maths only और अगर science का बात करते हैं तो science का आप Oswal अगर लेते हैं मैं वीडियो ऐसे देता हूँ Oswal का book मेरे पास है मैं वीडियो तो बनाई रहा हूँ Oswal का सारे chapter wise तो पहले आप सारे chapters को देखिए और channel पे जाईए आप मेरे और playlist में जा करके आप class 8 का सारे chapters को thorough पड़िये science का उसके बाद मैं देरे-देरे Oswal से भी सारे chapters को मैं upload भी कर रहा हूँ वीडियो बना करके ताकि आप लोगों को help हो पाए I hope कि आप लोगों कि ये वीडियो अच्छा लगा होगा और अच्छा लगा होगा देख जरूर लाइक कीजिए और चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू and have a nice day